उपमंडर बंजार की तीर्थन घाटी के कई दूर दराजक शेतर आज भी आजादी की साथ दशकों बाद सडक और स्वास्त जैसी मूलभूत सुविधाओं से वंचत हैं यहां के लोगों को बिमारी की हालत में अपना इलाज करवाने के लिए कई किलोमिटर दूर का सफर पहाडी रास्तों से होकर तै करना पड़ता है तेर्थन घाटी की नवगठित ग्राम पंचायत पेखडी के सेकडों लोग आज भी कई मूलभूत सुविधाओं के लिए तरस रही हैं ग्राम पंचायत पेखडी कहने को तो विश्व धरोहर ग्रेट हिमालियन नेशनल पार्क का प्रविश्द्वार है जहां पर जैविक विवित्ता का अनमूल खजाना शिपा पड़ा है यहां प्रतिवर्ष सेकडों की संख्या में अनुसंधान करता प्राकृतिक प्रेमी परवता रोही ट्रेकर और देशी विदेशी सेलानी घूमने फिरने का लुद्व उठाने के लिए आते हैं लेकिन इस सक्षेत्र के सेकडों वानशित आज तक आजादी के साथ दशक बाद भी विकास से कोसो दूर हैं यहां की लोग अभी तक सड़क, रास्तों, पानी, स्वास्ते और शिक्षा जैसी कई मूल भूत सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं नोहांडा पंचायत से अलग हुई पेखडी पंचायत के गाओं दारन, शुंग्चा, घाट, लाक्चा, नाही, बाईटी, चलिंगा, चलिंगा, नडाहर, लुडार और गदेहर आदी गाओं के सेकडों लोग अभी तक सरकार्व प्रशासन से उमीद लगाए बैठे हैं कि कब उनकी दहलीज तक भी सड़क पहुँच जाएगी, यहां के लोग अभी तक अपनी पीट पर बोज़ ढूने को मजबूर हैं, यही नहीं जब गाओं में कोई व्यक्ति बिमार पढ़ जाए तो मरीज को दुरगम पहाडी, पगडंडी रास्तों से लकडी की पालकी में उठाकर सड़क मार्ग तक पहुचाना पड़ता है, ऐसा ही एक नजारा तीर्थन खाटी की दूर दराज नवगठित गराम पंचायत पेखडी के नाही गाओं में सामने आया है, नाही गाओं के सुजाता महता उमर 29 वर्ष, पत्नी रुपेंद्र कुमार को अचानक पेट म ने दर्द उठा, जिस कारण वह बेहोश हो गई, इसके घरवालों ने काफी घरे लूप चार करने की कोशिश की, लेकिन सुजाता का दर्द कम नहीं हुआ, गाओं में कोई स्वास्ते सुविधाना होने के कारण दिन के समय ग्रामिनों ने बीमार सुजाता महता को तीन किल आज के लिए सडक मार्क तक पैदल पहुचाना पड़ता है, इस तरह की स्वास्ते संबंदी, अमर्जनसी होने पर सैकड़ों ग्रामिनों को बहुत कठेनाई का सामना करना पड़ता है, इसक्षेतर से पढ़ाई करने वाले छात्र छात्राओं को हाई स्कूल वह इससे आग तक लेने के लिए करीब 5 किलोमेटर का सफर पैदल तै करना पड़ता है, जहां पर सभी पहाडी रास्ते कच्छे बने हुए हैं और खतरनाक सानों पर कोई सुरक्षा का इंतजाम भी नहीं है और लोग वैसे ही उठा के मरीज को कुर्सी के उपर 3-4 किलोमेटर के आसपास पैदल यात्रा में रोड तो पंचाना पड़ता है और हमने सरकार से भी गवार लगाई थी कि हमें रोड चाहिए और रोड का काम शुरू भी होता लेकिन 2-3 हफते से बंद है आखिर क्यूं है यह आमें नहीं पता है तो मैं चाहूंगा सरकार से इंची पे प्रोपर ध्यान दिये ताके ऐसी गटना से बचे लिए कुलू से मनिश ठाकुर की रिपोर्ट क्या इंची अग चाहिए, कि सिस्क्राइब कारा कि अखिछ से अखिआयवा और दियादार झालमेश कॉर्शे, कि अखिए जिए पिरेकिक आलमेश्ग जिए धाए ज़ बचाहिए, कि अज़टे की अखिए, कि से लिए लेगए लेकिई ये रेकिए, अज़ग नेफे खाई पेशन्कल प्राफल प्रbelsा ठार वहां नहीं, प्राफे. प्राफे एतsis प्राफे फ१ॉष करें पॉषा किमौष अविरस नहीं, अगे ए — पॉषिस ऴते का एंटारा विरस एंग एंगी प्रेस शपयारा प्रेदीटестьि Tampa and that will cause the infection to the other person and in this way the human to human spread starts and a change starts and from one index case many people start getting the infection therefore if we cover our cough and we wash our hands properly we can prevent the transmission and therefore prevent the infection from spreading in the community especially to our near and dear ones who are in close contact with us you